नमस्कार आजना ITI ना e-learning प्रोग्राम मा हूँ आर्पी ग्यालवडिया सुपरवाजर इंस्ट्रक्टर वध्योडित तालिम्शंस्ता दियोदर आप सवनू हार्दिक स्वागत करूछु आजे हूँ ITI मा चालता कॉंपिटर ग्रूप अंतरगत MySQL ना इंसर्ट अपडेट डिलेट क्वेरी विशे आप सवने तालिम सह मार्ग दर्शन आपीश तो आजना आप प्रेक्टिकल मा आपड़े शिखीशू MySQL मा डेटा क्यों रितना इंसर्ट थाए इंसर्ट करेल डेटा ने अपडेट क्यों रितना करो अने वन जोता डेटा ने टेबल मा थी डिलेट क्यों रितना करो ते आजना प्रेक्टिकल मा आपड़े शिखीशू MySQL मा insert statement नो उप्योग, तो MySQL मा insert statement नो उप्योग डेटाबेज मा अथवा table मा data add अथवा insert करवा माटे थाई छे, डेटाबेज मा अथवा table मा data insert बे रित्वधी करिशक आई छे, जैंके insert record in single row और insert record in multiple row, तो चालो शिखिए, डेटाबेज मा अथवा table मा data के भी रितना insert करो, तो data insert करवा माटे basic statement आवे छे, जैनू नाम चे insert into, अहिया जै ते table मा data insert करवानो चे, ते table नू नाम एक पच्छी एक फिल्ड नू नाम आपवानू छे, अहिया role number, s name, age अने gender, counts पूरो करवानो चे, अना पच्छी values जै वेल्यू आपडे टेबल मा insert करवाना चे, ते value, थारो के अहिया counts ने अंदर एक जै रोल नूंबर ने value चे, पटेल, सूरेश जै एस ने value चे, टेबल कोटेशन मा, age ते त्री आपे ली चे, जै एज ने value चे, अना gender यहां male, तो आम कोमा करवा थी, तमें multiple row insert करी शको चो, तमारे एकज row insert करवी होए, तेना माटे तमारे अहिया आगाल बिजी कोमा करी ने आगाल वधवाने जरू न थी, तमें अहिया counts करी अने पूरू करी शको चो, तो multiple row insert करवा माटे, टेबल ने अन्दर, insert into student, जे ते field नू नाम अथ्वा column नू नाम, values, values आपी देवाने जे तमारे counts ने अन्दर, यहां पसे कोमा करी, बिजी रो ने value, तीजी रो ने value, चो अथी रो ने value अन्ने 5P रो ने value, M, आम तमारे जेटली पन value insert करावानी होई, तेटली रो मा तमे value आपी शको चो, अन्ने पच्छी तमारा command ने run करवानों रन कमांड करता, आपनने आपनो record insert थाई गयो चे, तो record करेल डेटा जोवो होई, तो यहना माटे select star from table नू नाम, आपनो table नू नाम चे student, आ स्टेटमेंट ने रन करीशू, रन करता, आपन चेपन data insert थेलो चे, ए आपनने यहां जोवा माड़े छे, हवे, अपडेट क्वेरी न उप्योग, माई SQL मा रहेल डेटा मां सुधारो वदारो करवा माटे थाए छे, तो चालो, आपने student नाम ना टेबल मा, डेटा केविरितना अपडेट अपडेट, अपडेट लखे पच्छी, टेबल नू नाम, टेबल नू नाम एटले के जे टेबल मा तमे रेक़र्ड अपडेट करवा मांगता हुए, ते टेबल नू नाम, यह आपच्छी आवसे set, set keyword लखे पच्छी जे ते कॉलम नू नाम, जे कॉलम मा तमे डेटा अपडेट करवानू छे, equal to sign करया पच्छी new value, अहिया तमारे नवी value जे तमे अपडेट करवा मांगता होए, ते नवी value अहिया लखवानी छे, ए लख्या पच्छी where close नो उप्योग तमारे अहिया करवा पडशे, तो where close लखवानू रेशे where, हैने condition, condition आपवानी छे, कि त अपडेट थो जोई, तो आपड़े यहां लख्यू छे, SNAME, लेके student नामना टेबल मा, SNAME फिल्ड मा जयनू नाम पटल सूरेश छे, त्या age एने, 33 ने जग्याए, कर थाई जेशे 40, तो आ रेते आपडेट स्टेटमेंट नो उप्योग करी सक्ये छिए, अने आपडा टेब त्यानो उप्योग, existing record delete from table, इटले के, कोई वन जोई तो record तमारा table नी अंदर हुए, अनने तमारे table माथी delete करवा हुए, तो एना माटे delete statement नो उप्योग थाए जे, आ क्वेरी नो उप्योग, MySQL मा आखी row ने delete करे जे, तो तमारे ध्यान एर आखवानु छे, के delete statement नी मदद थी, आपड़ा table माथी आखी row नो data delete थाई जशे, अने अन्ते जिटली row delete करी होई, ते गणिने आपणने result डिस्प्ले करे जे, यहले के आई याँ, one row deleted, two row deleted, एवी रितना आपणने message डिस्प्ले करे जे, तो आओ सीखिए delete statement नो उप्योग के वी रितना थाए छे, तो delete नी तो तेना मटे सवप्रतम तमारे लख्यों पडशे, delete, delete from, from एटले काया table माथी यकोड delete करवानो थे, आने पचि टेबल नू नाम, तो from table name, एटले के delete from table name, आई आपड़े student नाम ना टेबल माथी data delete करवा मागिये छे, आई आई आपण condition आपवी जरूरी बनी जेती होई ज नहीं तो तमारे table नो तमाम डेटा पन डिलेट थे शकेए जे, तो delete from student, वेर, आई आपड़े condition आपी, वेर, gender is equal to male, तो आई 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 स्टूडेंट ना टेबल माँ, जहा अगर जहनू जेन्डर male हाशे, ए तमाम रेकोर्ड सु थे जेशे, डिलेट थे जेशे, आई अपने शिख्या, table नी अंदर रहेलो data, delete के विरितना करो, table नी अंदर रहेलो data, update के विरितना करो, अने table नी अंदर data के विरितना insert करो, आभार